अगर हम लोग बात करते हैं Transmission line की, तो बेसिकली Transmission line को तीन कैटेगरी में बांटा गया, ठीक है, जिसमें से एक थी आपकी short transmission line. Short transmission line भी जो 80 किलोमीटर से कम की रेंज में थी। दूसरी थी मीडियम Transmission line जो कि 200 किलोमीटर से कम की रेंज की थी, और फाइनली थी लॉन्ग Transmission line जो कि 200 किलोमीटर से ज़्यादा लंबी लाइन होती, उनको हम लोगों ने लॉन्ग Transmission line का नाम दिया। अंतर क्या था, जब हम बात करते हैं शॉर्ट Transmission line की तो केवल आर और एल इसको कंसीडर करते हैं। जब हम बात करते हैं मीडियम Transmission line की तो यहाँ पे मैंने नॉमिनल टी मेथड का इस्तेमाल करा है। नॉमिनल टी, नॉमिनल पाई भी यूज़ होता है, नॉमिनल पाई, ठीक है, ये कहाँ यूज़ होता है, ये सारी चीज़ें मैंने चर्चा की हुई हैं। इसके लिए आप मैंने सेपरेट इनिशियल पार्ट जो है जहाँ पे हमने टाइप्स ऑफ Transmission लाइंस और ये सब के ऊपर चर्चा करी है, वहाँ पे जाके इसको देख सकते हो। तो नॉमिनल टी Transmission लाइंस मैंने यहाँ पे बनाई हुई है। इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर हम आर लेते हैं, एल लेते हैं, साथ ही साथ सी को भी कंसिडर करने लग जाते हैं, क्योंकि जैसे जैसे लेंथ बढ़ती है वैसे वैसे ज़्यादा नंबर ऑफ लाइन का कैपेसिटेंस जो है वो इंक्लूड होने लगते हैं। देन फाइनली जब लॉन्ग Transmission line की बात करते हैं तो वहाँ पे आर एल सी जी चारों के चारों पैरामीटर को हम लोग कंसिडर करते हैं, ठीक है। नाउ अगर हम बात करते हैं लॉन्ग Transmission line की, तो लॉन्ग Transmission line के अंदर अगर हम आर और जी इस दोनों को नेग्लिजिबल मान लें, यानी कि हम ये मान लें कि जो हमारा कंडक्टर है वो ऑलमोस्ट एक परफेक्ट कंडक्टर है, तो अगर हम इसे परफेक्ट कंडक्टर ले लें, परफेक्ट कंडक्टर, और लाइन के जो इंसुलेटर है, लाइन यानी कि एयर, एयर है यहाँ पे ना, एयर, तो एयर को हम ये मान लें कि जो इंसुलेटर है हमारा वो भी एक परफेक्ट इंसुलेटर है, परफेक्ट। तो यहाँ से आर और जी दोनों के दोनों ज़ीरो हो जाते हैं। भले ही हम परफेक्ट कंडक्टर ले लें, जैसे कि सुपर कंडक्टर हो गया एग्जाम्पल के तौर पे, ठीक है, और एयर को एज अ परफेक्ट इंसुलेटर ले लें, तो अगर हम दोनों चीज़ें परफेक्ट ले लें तब भी केवल हम आर और जी को ही पिक्चर से हटा सकते हैं, लेकिन एल और सी ये आपके पिक्चर में बने रहेंगे। तो अगर हम आर और जी को पिक्चर से हटा देते हैं तो हम यहाँ देख सकते हैं एल और सी हमारे पिक्चर में आ गए। नाउ एल की खास बात होती है, अभी लास्ट लेक्चर मैंने इसके ऊपर बहुत डिटेल में समझाया था, जब भी Transmission line की हम बात करते हैं तो उसके अंदर जो एल होता है इंडक्टर, वो क्या करता है, उसका काम होता है वो रिएक्टिव पावर को एब्जॉर्व करता है, यानी कि क्यू एल को एब्जॉर्व करता हुआ दिखाया गया यहाँ पे, ठीक है। ये क्या दिखा रहा है, ये जो एरो है कि मतलब inductor demands reactive power Q L, ठीक है, समझ में आ रहा है। वहीं पे अगर हम बात करते हैं कैपेसिटर की, तो कैपेसिटर क्या करता है, रिएक्टिव पावर को डिलीवर करता है, तो Q C is the reactive power, जो कि एक लाइन का जो कैपेसिटेंस है जो फॉर्म हो रहा है बिटवीन कंडक्टर्स, वो वहाँ से डिलीवर कर रहा है, सही है। नाउ ये है एम क्या है यहाँ पे, दिस इज योर मोटर, ठीक है, मैंने मोटर ले ली है और इसको हम लोड भी कह सकते हैं। तो नाउ लोड की जो रिक्वायरमेंट है रिएक्टिव पावर की, वो मैंने यहाँ लिख दी है क्यू लोड, ठीक है। तो आई होप समझ में आ रही है पिक्चर क्या है। नाउ जनरली अगर हम इन सबको देखें तो हम अगर इस पूरे सिनारियो को, इस पूरे सिनारियो को एक इक्वेशन में ड्राइव करें तो हम लिख सकते हैं कि टोटल जो रिएक्टिव पावर की डिमांड है, ठीक है, वो इक्वल टू कितनी है, सारे इंडक्टर जो रिएक्टिव पावर मांग रहे हैं क्यू एल, लोड जितनी रिएक्टिव पावर मांग रहा है क्यू लोड, माइनस कैपेसिटर जो है कितनी रिएक्टिव पावर डिलीवर कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे समझ में आ गई होगी बात ही। अच्छा, एल जो होता है वो एब्जॉर्ब करता है रिएक्टिव पावर और सी जो होता है वो डिलीवर करता है रिएक्टिव पावर। ये भी पुराने जस्ट लेक्चर जिसमें हमने line charging current and amount of reactive power कितनी डिलीवर करता है, इसके ऊपर पूरा डिटेल्ड वीडियो भी जस्ट प्रीवियस वाला ही हमने कंप्लीट किया है, ठीक है, समझ में आ रही होगी। तो अगर हम इसको बड़े ध्यान से देखें तो जनरली क्या होता है, जनरली मतलब दिन के टाइम में हम बात कर रहे हैं, तो जनरली लोड जो रिएक्टिव पावर माँगता, सॉरी लोड जो रिएक्टिव पावर मांग रहा होता है वो प्लस इंडक्टर जो, अ, लाइन का जो इंडक्टेंस है उसमें जो रिएक्टिव पावर कंज्यूम हो रही होती है वो ज़्यादा होती है as compare to the reactive power deliver by the capacitor. समझ में आ रही बात ये? तो जनरली जो कैपेसिटर रिएक्टिव पावर डिलीवर करते हैं वो कम होती है अगर हम दोनों को ऐड कर लें, ठीक है। और जब ऐसा होता है तो यानी क्या होता है, यानी कि जब लोड और इंडक्टेंस दोनों के दोनों रिएक्टिव पावर मांग रहे होते हैं दिन के टाइम में, तो जितनी हम रिएक्टिव पावर सप्लाई यानी कि सिस्टम के अंदर जितनी रिएक्टिव पावर मौजूद होती है उससे ज़्यादा की डिमांड होती है, और ये एक नेचुरल टेंडेंसी है और ये हमारे लिए एक नॉर्मल सिनारियो है, ठीक है। <clears throat> ऐसे केस में ये मैंने आपको बताया था कि जब भी सप्लाई यानी कि रिएक्टिव पावर जो सप्लाई कह लो या फिर और क्यू सिस्टम यानी कि सिस्टम के अंदर जितनी भी रिएक्टिव पावर मौजूद है अगर उससे ज़्यादा की डिमांड चल रही है सिस्टम के अंदर, ठीक है, तो दिस इज़ नॉर्मल सिनारियो। बराबर हो जाती तो आइडियल सिनारियो, ठीक है। ये दो सिनारियो हमारे लिए नॉर्मल होते हैं। तो ऐसे केस में जब भी ऐसा होता है, जब भी सिस्टम के अंदर मौजूद रिएक्टिव पावर से ज़्यादा डिमांड होती है तो ऐसे केस में सप्लाई वोल्टेज जो होता है वो ज़्यादा होता है और जो रिसीविंग एंड वोल्टेज होता है वो कम मिलता है। और ऐसा होता भी है, मान के चलते हैं 220 वोल्ट हमने भेजे तो यहाँ पे हमें 218 वोल्ट, 210 वोल्ट ऐसा समथिंग हमें देखने को मिलेगा। तो रिसीविंग एंड वोल्टेज जो होगा <coughs> सॉरी कम मिलेगा कंपेयर टू द जो हमने सप्लाई एंड का वोल्टेज दिया है, ठीक है। This is the normal scenario. लेकिन अगर हम इसी पिक्चर को थोड़ा सा मॉडिफाई करते हैं, यानी कि लॉन्ग Transmission line ले रहे हैं, ठीक है, सी और एल दोनों हमने पिक्चर में ली हुई, लेकिन अगर हम रात में बात कर लेते हैं ड्यूरिंग नाइट, तो रिएक्टिव पावर की जो डिमांड होती है वो क्लोज टू जीरो हो जाती है। क्यों? क्योंकि देखो बेसिकली क्या होता है, जब भी हम रिएक्टिव पावर में ये जो लोड हम लेते हैं, यहाँ पे जो मैंने मशीन दिखाई है ये बेसिकली मशीन होती है थ्री फेज इंडक्शन मोटर। तो जनरली हम लोग जो इंडस्ट्रीज़ जो डिमांड करती हैं, जो मेजर डिमांड आती है पावर सिस्टम के पास रिएक्टिव पावर की, वो आती है थ्री फेज इंडक्शन मोटर के यूज़ से। तो अगर हम लोग ये मान लें कि रात में इंडस्ट्रीज़ बंद हो जाती हैं, ठीक है, तो ऐसे केस में थ्री फेज इंडक्शन मोटर अगर नहीं चलेगी तो रिएक्टिव पावर डिमांड जो है वो एकदम से कम हो जाएगी। तो क्यू लोड हम ये मान ले रहे हैं, क्यू लोड अगर ज़ीरो हो गया यानी कि नेग्लिजिबल डिमांड हो गई है बिल्कुल, तो ऐसे केस में यानी कि अगर इस सिस्टम से, यानी कि ये जो इक्वेशन थी ना नेट इक्वेशन, इसमें से अगर इसको मैं ज़ीरो कर दूँ तो लॉन्ग Transmission line में, बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है ये long transmission line, only in long transmission line में जो क्यूसी होता है वो डोमिनेट कर जाता है क्यूएल से।
यानी कि जो रिएक्टिव पावर सप्लाई की जा रही है वाया सी वो ज़्यादा हो जाती है कंपेयर टू द जो एल एब्जॉर्ब कर रहे हैं। क्लियर हो गया यहाँ पे, समझ में आ रही होगी बात ये। तो ऐसे केस में क्या होता है कि जब ये पर्टिकुलर सिनारियो आता है तो ऐसे केस में क्या होता है कि हमारी जो डिमांड होती है वो क्या होगा, उसमें Q L minus Q C थी, अगर इसको ज़ीरो कर दोगे तो ये बचेगा Q L minus Q C. अब क्योंकि कैपेसिटिव इफेक्ट डोमिनेट करता है इंडक्टिव इफेक्ट पे इन लॉन्ग Transmission line, तो ऐसे केस में ये क्या होता है क्यू एल, अगर क्यू एल से ज़्यादा बड़ा है क्यू सी तो क्यू डिमांड क्या होगी, निगेटिव हो जाएगी। तो देखो यहाँ पे निगेटिव क्यू डिमांड पिक्चर के अंदर आ जाती है ना। और निगेटिव रिएक्टिव पावर डिमांड का मतलब क्या हुआ कि रिएक्टिव पावर यानी कि जो सिस्टम के अंदर जितनी रिएक्टिव पावर होनी चाहिए उससे ज़्यादा रिएक्टिव पावर होने लगती है। क्लियर होना यहाँ पे। तो सप्लाई से ज़्यादा रिएक्टिव पावर हमारी पिक्चर के अंदर आ जाती है, तो डिमांड है नहीं और रिएक्टिव पावर जितनी डिमांड यानी कि ये वाली इक्वेशन जो होती है ये डिसरप्ट हो जाती है। तो ऐसे केस में फाइनल इक्वेशन क्या बनती है कि सप्लाई से ज़्यादा, सप्लाई ज़्यादा होगी और डिमांड कम रह जाएगी रिएक्टिव पावर की, ठीक, क्योंकि लोड है नहीं और कैपेसिटर भी सप्लाई कर रहा है, तो इंडक्टिव से ज़्यादा तो रिएक्टिव पावर जो इंडक्टर एब्जॉर्ब कर रहे हैं, रिएक्टिव पावर सिस्टम की सोख रहे हैं, उससे ज़्यादा कैपेसिटर डिलीवर कर दे रहा है। तो ऐसे केस में क्या होगा, क्यू डिमांड निगेटिव हो जाएगी और ऐसे केस में जब डिमांड ही चली गई तो जितनी भी तुम सिस्टम के अंदर रिएक्टिव पावर होगी वो क्या होगी, वो यूज़ हो जाएगी वोल्टेज को स्वेल करने में। तो वो क्या करेगी, सिस्टम का वोल्टेज को यानी कि रिसीविंग एंड वोल्टेज को स्वेल अप कर देगी, स्वेल अप। तो ऐसे केस में क्या होगा, वी आर यानी कि रिसीविंग एंड का वोल्टेज जो होगा वी आर वो ग्रेटर हो जाएगा सप्लाई वोल्टेज से। समझ में आ रही बात ये? तो जब भी सिस्टम के अंदर मौजूद रिएक्टिव पावर जो है वो, आ, उस वो डिमांड से ज़्यादा हो जाती है, यानी कि डिमांड है नहीं रात के टाइम में और है ज़्यादा सिस्टम के अंदर रिएक्टिव पावर, तो अल्टीमेटली क्या होता है कि रिसीविंग एंड का वोल्टेज जो होता है वो स्वेल अप कर जाता है, यानी कि एक्सीड कर जाता है सप्लाई वोल्टेज को, और इसी इफेक्ट को हम लोग कहते हैं यहाँ पे ferranti effect. तो आई होप समझ में आ गया होगा। So this is known as Ferranti effect, ठीक है। तो आज इस लेक्चर के अंदर हम लोग डिटेल में चर्चा करेंगे कि ferranti effect आखिर क्या होता है, और उसको ये मैंने जो अभी आपको बताया ये मैंने प्लॉट सेट कर दिया है, और भी बहुत सारी बारीकियाँ जो हम लोग चर्चा करेंगे। तो सर शुरू करते हैं। ferranti effect की अगर हम बात करें तो बेसिकली ये ferranti जो थे एक पर, एक पर्टिकुलर पर्सन थे जिसके नाम पे ये इफेक्ट का नाम रखा गया है, यानी कि जो हम लोग कह रहे हैं ना ferranti effect, ये सब वर्ड यूज़ कर रहे हैं, तो ये मेरे ख्याल से आ, इसको मैंने विकीपीडिया पे एक जगह आर्टिकल पढ़ रहा था, तो ये एक पर्टिकुलर पर्सन थे जिन्होंने इसके इफेक्ट को कंसिडर करा था ना। अगर हम इफेक्ट की बात कर लें, अगर कोई तुमसे पूछ ले ferranti effect होता क्या है, तो क्या डेफिनेशन बताओगे? एक ऐसा फिनोमिना, ठीक है, जिसमें receiving end voltage V R exceed कर जाएगा सेंडिंग एंड वोल्टेज को, वी सप्लाई को। समझ में आ रही बात ये? यानी कि एक ऐसा, एक स्पेशल केस, ऐसा फिनोमिना जिसमें जो रिसीविंग एंड का वोल्टेज है वी आर वो एक्सीड कर जाए सप्लाई एंड को, यानी कि वी आर ग्रेटर देन हो जाए वी सप्लाई. अब ऐसा क्यों होता है ये मैंने बता दिया, बिकॉज ये कब होगा, ये तब होगा जब रिएक्टिव पावर की जो डिमांड है वो कम हो जाएगी, रिएक्टिव पावर जो सप्लाई की जा रही है या जो सिस्टम में रिएक्टिव पावर मौजूद है उससे कम डिमांड हो जाती है अगर। तो होता क्या है ना कि जो अगर देखो सिस्टम के अंदर रिएक्टिव पावर मौजूद है, अगर तुम्हारी डिमांड नहीं होगी तो वो सारी सारी रिएक्टिव पावर जो होगी वो इंडक्टर और कैपेसिटर के थ्रू क्या होगा कि सिस्टम का वोल्टेज स्टोर, मतलब स्टोर होकर वोल्टेज को स्वेल अप कर देगी। तो ये that is the main issue, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे। नाउ क्यों होता है ferranti effect? तो ferranti effect मेनली होता है occur due to the line capacitance. Line के अंदर ये जो कैपेसिटेंस है ना, लाइन कैपेसिटेंस, इसके वजह से होता है। और एंड चार्जिंग करंट। अब भाई कैपेसिटेंस है तो चार्जिंग करंट याद है, अभी लास्ट लेक्चर में बात करी थी चार्जिंग करंट की, जो कि होता था वी ओमेगा सी, याद आ रहा है, ये हमने चर्चा करी थी बहुत डिटेल के अंदर। तो अगर हम बात करते हैं ferranti effect का मेन गुनाहगार कौन है, तो जो दो लाइन के बीच में जो कैपेसिटेंस बनता है वो गुनाहगार है। इसीलिए बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसीलिए यहाँ पे कंडीशन दे रखी हैं। ferranti effect कब होगा? Only in long transmission line, यहीं पे देखने को मिलेगा, सब में नहीं। क्यों? क्योंकि जब हम लॉन्ग Transmission line की बात करते हैं, यानी कि ऐसी लाइन जिनकी लेंथ जो है वो 200 किलोमीटर से ज़्यादा है, तो ये जो सी है ना, ये बहुत सारे कैपेसिटेंस, अ, मतलब बहुत ही डोमिनेट कर जाता है कैपेसिटी इफेक्ट। क्योंकि आपको मैंने बताया कैपेसिटेंस है डिस्ट्रीब्यूटेड पैरामीटर, तो जितनी लंबी लाइन होगी उतने ज़्यादा कैपेसिटेंस हमारे पिक्चर में आ जाएंगे, उतने ज़्यादा कैपेसिटेंस देखने को मिलेंगे। तो लॉन्ग Transmission line के अंदर ही हमें देखने को मिलता है। तो जब बड़ी-बड़ी लाइन्स होती हैं, बहुत ही लंबी लाइन होती है, तो वहाँ पे लाइन का कैपेसिटेंस, कैपेसिटी इफेक्ट डोमिनेट कर जाता है उसके इंडक्टिव इफेक्ट को। और रात के टाइम में जब लोड भी नहीं होता है तो बिल्कुल ही, अ, एक तरी-, एक तरफा हावी हो जाता है, और ऐसे में हमें ये ferranti effect देखने को मिलता है, ठीक है। दूसरी क्या कंडीशन है, यानी कि कब कब होगा, तो पहली बात तो लंबी Transmission line होनी चाहिए, रात का समय होना चाहिए, ठीक है, यानी कि लाइट लोडिंग कंडीशन या फिर नो लोड की कंडीशन हम लोग कंसिडर करते हैं ड्यूरिंग नाइट टाइम। तो रात का समय, घनघोर रात और लंबी Transmission line, अगर ये दो चीज़ें हैं तो वहाँ पे हमारा ferranti effect पिक्चर के अंदर आ जाएगा। रात से मतलब ये है कि लोड हम लोग कंसिडर नहीं कर रहे हैं, ये मान के चल रहे हैं लॉन्ग Transmission line पे क्यू एल कोई लोड जो है वो आपका, यानी कि क्यू लोड, लोड जो रिएक्टिव पावर मांग रहा है वो ऑलमोस्ट इक्वल टू जीरो हो, तो जब ऐसा होगा तब हमें ये चीज़ देखने को मिलेगी। समझ में आ रही बात है? तो that is the case. Now अगर हम ये बात करें कि भाई मैग्नीट्यूड क्या होता है ferranti effect का, कि कितना, भाई हमने कह दिया चलो ठीक है रिसीविंग एंड वोल्टेज जो होगा वो वी सप्लाई से ज़्यादा हो जाएगा, ये हमने कह दिया, कितना ज़्यादा हो जाएगा अगर ये नापने की कोशिश करें तो इसका पूरा, इसका पूरा डेरिवेशन है और phasor diagram है। ये दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं यूनिवर्सिटी पॉइंट ऑफ व्यू से या इंजीनियरिंग सर्विसेज की अगर तैयारी कर रहे हो उसके लिए, ठीक है। तो अगर आप इंजीनियरिंग सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं या फिर, अ, यूनिवर्सिटी एग्जाम की, तो ये दोनों चीज़ें आपको आनी चाहिए। डेरिवेशन मस्ट है, एग्जाम में पूछा जाता है, और phasor diagram भी बनाना आना चाहिए। नाउ इन दोनों चीज़ों को मैंने कवर किया हुआ है सेपरेट प्राइम वीडियो में, जो कि मैं अपने, अ, प्राइम ग्रुप पे अपलोड कर दूंगा। अगर आप चाहते हो कि, अ, मतलब और डिटेल में जानना चाहते हो, डेरिवेशन सीखना चाहते हो कि कैसे ड्राइव करा जाएगा ferranti effect का फॉर्मूला और phasor diagram कैसे बनेगा ferranti effect का, तो इसके लिए आप प्राइम वाला ग्रुप ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे मैंने लेक्चर अपलोड कर दूंगा, ठीक है। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो वहाँ पे क्योंकि डेरिवेशंस और न्यूमेरिकल और एमसीक्यू ये सारे के सारे जो हैं इसको मैं सेपरेट डील कर रहा हूँ। ये चैनल पे मैं मेनली बात करूँगा जेई एंड ए लेवल के काम की, यहाँ पे डेरिवेशंस एंड क्वेश्चंस की बात नहीं करूँगा, यहाँ प्योर थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट की हम लोग चर्चा करेंगे कि कॉन्सेप्ट क्या है। अगर आपको न्यूमेरिकल्स, डेरिवेशंस ये सब भी जानने हैं तो इसके लिए आप मेरा, आ, प्राइम वीडियो वाला ग्रुप, प्राइम ग्रुप जो है उसको ज्वाइन कर सकते हो यार, बहुत ही मिनिमम कॉस्ट रखी है उसकी मैंने, ठीक है।
तो उसको जल्दी से ज्वाइन कर लो जाके, वहाँ पे बहुत कुछ सीखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ इस लेक्चर की अगर तुम्हें बिल्कुल ऐसी रंग बिरंगी लिखी हुई pdf चाहिए तो वो भी वहाँ पे मैं अपलोड कर देता हूँ। हर लेक्चर के बाद उसकी pdf वहाँ पे मैं डाल देता हूँ। तो अगर आपको नोट्स बनाने हैं, डेरिवेशन सीखने हैं, phasor diagram सीखने हैं, तो सब वहाँ पे बताया हुआ है। ओके ना वापस आते हैं, तो यहाँ पे हमने देख रखा है कि भैया मैग्नीट्यूड ऑफ ferranti effect की यहाँ पे बात की गई है, ठीक है। तो आ, अगर हम इसका निकालें तो मान के चलते ही हमारी Transmission line है, this is your generator and this is your load, ठीक है। और हमने लॉन्ग Transmission line ली है, साथ ही साथ हमने ये कंसिडर करा है कि आर और जी को हमने जीरो ले लिया। मैंने बताया जी को कब जीरो लोगे, जी को जीरो लेने का मतलब होगा कि हम एक परफेक्ट, एक परफेक्ट इंसुलेटर की बात कर रहे हैं। हालांकि अभी एक लेक्चर मैं तैयार कर रहा हूँ कंडक्टेंस के ऊपर, मैंने देखा कि यार बहुत कम लोगों ने नेट पे भी कवर किया हुआ है कंडक्टेंस, बहुत कम लोगों ने कवर किया हुआ है कंडक्टेंस, ठीक है। तो अगर आप चाहते हो कि मैं जल्दी से इस लेक्चर को अपलोड कर दूँ, क्योंकि मैंने बना तो लिया है पर करंटली पाइपलाइन में, अगर आप चाहते हो कि मैं इसको पहले अपलोड कर दूं तो यार कमेंट सेक्शन में कंडक्टेंस लिख देना, जितने ज़्यादा कंडक्टेंस के आएंगे उतनी जल्दी मैं अपलोड कर दूंगा, ठीक है। क्योंकि मुझे लगेगा कि हाँ यार आपको रिक्वायर है, ज़रूरत है, कंडक्टेंस के बारे में सीखना चाहते हो। वहीं पर अगर रेजिस्टेंस की बात करते हैं, रेजिस्टेंस जीरो लेने का मतलब जैसा मैंने पीछे बताया कि हम क्या कर रहे हैं, ये मान रहे हैं कि हमारा परफेक्ट कंडक्टर है। खैर हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे आर और जी को नेग्लिजिबल ले ले रहे हैं compare to the L and C के इफेक्ट के मुकाबले, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि एल और सी बहुत डोमिनेट करते हैं as compare to the R and G. तो हमने यहाँ पे दो ले लिया। नाउ अब देखो यहाँ पे जो रिसीविंग एंड वोल्टेज, हमने ये कह तो दिया कि सप्लाई एंड का वोल्टेज कम होगा रिसीविंग एंड के, पर कितना कम होगा, डेल वी आर के बराबर कम होगा। यानी कि वी आर रिसीविंग एंड का जो वोल्टेज होगा वो सप्लाई एंड के वोल्टेज के बराबर होगा प्लस इतना पोर्शन ज़्यादा होगा। ना ये जो ज़्यादा हो गया, ठीक है, अगर हम इन दोनों कंसिडर केवल करते, यानी कि अगर V R equal to V S होता तो ये कब होता, जब क्यू डिमांड जो होती वो इक्वल हो जाती क्यू सिस्टम के या क्यू सप्लाई के, ठीक है। अगर ये दोनों बराबर हो जाते तो हमें दोनों वोल्टेज बराबर देखने को मिलते और हम कहते हैं कि कोई ferranti effect नहीं हो रहा है। ferranti effect कब कहेंगे, जब क्यू डिमांड कम हो जाए क्यू सब सिस्टम से या सप्लाई से और वी आर ग्रेटर हो जाए वी एस से। अब वी आर कितना ग्रेटर होगा, तो supply plus del V R. Now this is the voltage rise due to the ferranti effect. इसी को मैंने ड्राइव करवाया है, ठीक है, समझ में आ रही बात ये। तो जब डेरिवेशन कर लोगे तो जो फाइनल आउटपुट निकल के आता है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। इस पर गेट में क्वेश्चंस आए हुए हैं, गेट में और इंजीनियरिंग सर्विसेज में भी आया हुआ है, ई एस में, एंड साथ ही साथ ये ए ई लेवल के एग्जाम्स में आ जाता है। इसके ऊपर बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है ये। तो इसमें बताया हुआ है कि जो मैग्नीट्यूड होगा राइज ऑफ वोल्टेज का, जो वोल्टेज बढ़ गया वो कितना होगा, V supply into omega square L square C L. यहाँ पे एल क्या है, लाइन का इंडक्टेंस, सी क्या है, इंडक्टेंस पर यूनिट लेंथ। ध्यान रखना बड़ा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, आ, लाइन का inductance per unit length, per unit length की बात हो रही है क्योंकि लेंथ को मैंने यहाँ इंक्लूड कर लिया है तो इसीलिए यहाँ ये क्या है, पर यूनिट लेंथ है। सी क्या है, लाइन कैपेसिटेंस। देखो यहाँ लिखा हुआ है वैसे मैंने लाइन कैपेसिटेंस एंड इंडक्टेंस, बस एक लाइन और ऐड कर लो, per unit length, per unit length की बात हो रही है। क्यों कह रहा हूँ मैं, क्योंकि हमने length, length of the line यहाँ पे इंक्लूड की हुई है। समझ में आ रही बात ये। तो एल जब भी लोगे तो इंडक्टेंस पर यूनिट लेंथ ही लेना, सी भी पर यूनिट लेंथ लेना, क्योंकि यहाँ पे हमने दोनों का एल से मल्टीप्लाई करके ले रखा है।
ठीक है। तो सी एल, एल स्क्वायर क्या है, this is the length of the line, ये आपको क्या दिखा रहा है, लेंथ ऑफ लाइन दिखा रहा है, ठीक है, लाइन की लेंथ हो गई ये वाली लेंथ, दिस वन, ठीक है। ओमेगा स्क्वायर क्या है ना, ओमेगा इक्वल टू कितना है, टू पाई एफ, एफ क्या है, frequency of the transmission line, frequency तो जनरली ये पचास होती है, पचास हर्ट्स ना, तो पचास का स्क्वायर हो गया। And V supply is the, uh, V sending end voltage, this is your sending end voltage, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे। तो आई होप समझ में आ रहा होगा। So this is your rise in voltage, तो वोल्टेज में कितना राइज आएगा, यानी कि अगर ferranti effect होगा तो ferranti effect कोई तुमसे पूछता है तो तुम कहोगे कि फिनोमेना हो गया ये वाला। अगर कोई कहता है कि फ-, उससे कितना राइज अप हुआ, क्योंकि राइ-, वोल्टेज राइज हुआ है तो कितना राइज हुआ, तो वो आप ये, ये उसके मुंह पे मार देना, कहना del V R equal to V S omega square L square C L, ठीक है। नाउ फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं, one of the most important point analysis कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे, जिसके लिए हम लोग फेमस हैं। तो सबसे पहले हमने देखा कि ferranti effect में जो वोल्टेज राइज होगा, जो वोल्टेज, जो वोल्टेज हमारा राइज हुआ वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल निकल के आया किसके, एक तो उसमें था डायरेक्ट प्रोपोर्शनल था एल स्क्वायर के और एफ स्क्वायर के, समझ में आ रही बात ये, यानी कि एक तो फ्रिक्वेंसी के स्क्वायर के बराबर था। अभी देखो पीछे क्या देखा, del V R equal to कितना था, इक्वल टू था तुम्हारा ओमेगा स्क्वायर एल स्क्वायर, ठीक है, V supply and voltage supply side and L and C. तो ये इसको खोलोगे तो टू पाई एफ का स्क्वायर, तो यानी कि फ्रिक्वेंसी के स्क्वायर के। तो हम देख सकते हैं कि जितनी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी होगी, ठीक है, यानी कि अगर फ्रिक्वेंसी बढ़ाते जाओगे तो पचास हर्ट्ज़ आ रही है अभी तो, अगर अमेरिका में चले जाओगे, अमेरिका में तो वहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं सिक्सटी हर्ट्ज़, तो ferranti effect हमें बढ़ जाएगा। यानी कि सेम transmission line, यानी कि अगर सेम लेंथ की लाइन ले जाओगे, यानी कि मान के चलते हैं transmission line है इंडिया की और ये transmission line है अमेरिका की, तो आपको देखने को मिलेगा कि अमेरिका के अंदर जो वोल्टेज का राइज अप है वो ज़्यादा हो रहा है कंपेयर टू द इंडिया में। इंडिया में अगर इतना है, इतना ही डेल वी आर है, तो यहाँ पे जो होगा इतना सारा डेल वी आर होगा, यानी कि इंक्रीज इन वोल्टेज जो है वो ज़्यादा होगा इन अमेरिका, यानी ferranti effect ज़्यादा कहाँ देखने को मिलेगा, इंडिया में के कंपैरिजन में अमेरिका में ज़्यादा देखने को मिलेगा ferranti effect for the same length of the transmission line, ठीक है, समझ में आ रहा है। नाउ नेक्स्ट क्या चीज़ यहाँ पे दे रखी है, एल स्क्वायर दे रखा है यहाँ पे, यानी कि इसीलिए मैं कहता हूँ कि तो ferranti effect कहाँ देखने को मिलता है, it is only possible in case of, uh, long transmission line, केवल लॉन्ग में। क्यों? क्योंकि शॉर्ट में तो मतलब ही नहीं है और मीडियम में भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जैसे ही हमारी लाइन दो सौ किलोमीटर को क्रॉस करती है, एल स्क्वायर का इफेक्ट जो होता है वो डोमिनेट कर जाता है एंड ferranti effect हमें देखने को मिलने लगता है। समझ में आ रही बात है? इसीलिए मैंने लिखा है ferranti effect के लिए दो कंडीशन क्या है, पहली कंडीशन लंबी लाइन होनी चाहिए, दूसरी कंडीशन रात का समय यानी कि नो लोड की कंडीशन होनी चाहिए। So these are the important points. Next बात कर लेते हैं, सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे दे रखा है कि ferranti effect जो होता है उसका मेन कल्प्रिट कौन था। अगर कोई तुमसे पूछ ले मेन कारण क्या है, तो लाइन का कैपेसिटेंस, कैपेसिटेंस इज द मेन कारण, और इसी की वजह से क्या हो रहा था, लाइन के कैपेसिटेंस के कारण ही तो एक चार्जिंग करंट फ्लो कर रहा था आईसी। तो मेन कारण कौन है, आईसी का भी जो मेन कारण है वो क्या है, लाइन का कैपेसिटेंस, यानी कि अल्टीमेट जो मेन गुनाहगार है इस पूरी लड़ाई का, इस पूरी फसाद का, वो है हमारा लाइन का कैपेसिटेंस। यानी कि लाइन का कैपेसिटेंस क्या होता है, दो कंडक्टर जो होते हैं transmission line के, इनके बीच में बनने वाला कैपेसिटेंस, ठीक है।
क्लियर हो गया यहाँ पे। नाउ लाइन के अगर कैपेसिटेंस को हम ध्यान से देखें तो ये कब बढ़ेगा, तो अगर ये लाइन का कैपेसिटेंस किन किन वजहों से इंक्रीज होता है, तो एक तो लेंथ ऑफ द लाइन पर डिपेंड करेगा। क्यों? क्योंकि जितनी लंबी हम लेंथ लेंगे Transmission line की, उतने ज़्यादा कैपेसिटर पिक्चर के अंदर एडअप होते जाएंगे और उतना ही ज़्यादा हमें देखने को मिलेगा, तो इसकी वजह से इंक्रीज होता है। दूसरा, केबल में क्या होता है, लाइन कैपेसिटेंस बहुत ज़्यादा डोमिनेट करता है, तो केबल अगर लोगे तो केबल के अंदर हमें बहुत ही बड़े लेवल पे ferranti effect देखने को मिलेगा, क्योंकि केबल के अंदर क्या होता है, कैपेसिटेंस बहुत तेज़ी से राइज अप करता है। नाउ अब इसके ऊपर एक छोटी सी चीज़ बता देता हूँ, बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ से देखो दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट आती हैं कि ferranti effect, थर्ड पॉइंट यहीं से जुड़ा हुआ है कि ferranti effect की जब भी हम बात करेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा जो लॉन्ग Transmission line होगी उसमें हाई होगा, साथ ही साथ बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ओवरहेड Transmission line, O H T मतलब ओवरहेड Transmission line, इसमें हाई होगा, और शॉर्ट ट्रांसमिशन केबल में भी हो जाता है ferranti effect, ठीक है। तो अगर ट्रा-, अगर आपको Transmission line चाहिए, Transmission line में ओवरहेड Transmission line में करवाना है ferranti effect, तो इसके लिए लॉन्ग Transmission line लगेगी, लॉन्ग टीएल की जरूरत पड़ेगी, यानी ग्रेटर देन 200 किलोमीटर। लेकिन अगर आपको यही चीज़ केबल में ferranti effect देखना है तो ferranti effect केबल में शॉर्ट ट्रांसमिशन केबल में भी देखने को मिल जाता है भाई, शॉर्ट केबल में भी ferranti effect हो जाता है, ठीक है। रीज़न क्या है, क्योंकि केबल के अंदर कैपेसिटेंस बहुत डोमिनेट करता है, कैपेसिटी इफेक्ट जो होता है बहुत ज़्यादा होता है। इसकी चर्चा करेंगे जब हम केबल की बात करेंगे, वहाँ पे मैं पूरा आपको फॉर्मूले से डिटेल में समझाऊंगा, समझ में आ रहा है। तो अगर ferranti effect को तुमसे पूछता है तो ferranti effect क्या लॉन्ग Transmission line में ही होता है? जो हाँ लॉन्ग में होता है, लेकिन in case of overhead Transmission line. अगर हम केबल की बात करेंगे तो शॉर्ट Transmission line में भी हमें ferranti effect देखने को मिल जाएगा, बिकॉज क्योंकि कैपेसिटेंस बहुत बढ़ जाता है। और इसका जुड़ा हुआ ये बड़ा इंपॉर्टेंट मैंने एक फैक्ट आपके साथ शेयर करा है। क्या हो रहा है जब हम केबल की बात करते हैं, बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट है केबल की। तो केबल के अंदर क्या होता है, एल यानी कि इंडक्टिव इफेक्ट जो इंक्रीज करता है वो तो केवल मात्र 0.7 से 0.7 टाइम्स हो जाता है, ठीक है, यानी कि कम होता है। लेकिन अगर हम बात करते हैं कैपेसिटेंस की तो वो देखो 20 से 60 गुना, 60 टाइम्स, 20 टू 60 टाइम्स हो जाता है केबल के अंदर कैपेसिटेंस, ठीक है, कंपेयर टू द कैपेसिटेंस और ओवरहेड Transmission line. यानी कि ये जो कैपेसिटेंस ओवरहेड Transmission line में बन रहा है और केबल के अंदर जो कैपेसिटेंस बन रहा होगा बिटवीन टू कंडक्टर्स, इनके बीच में कितना अंतर होगा, 20 से 30, 20 से 60 गुना ज़्यादा केबल के अंदर कैपेसिटेंस बनता है। तो क्योंकि केबल के अंदर जो कैपेसिटेंस है वो 60 टाइम्स है, 20 टू 60 टाइम्स, 20 टू 60 times compare to the, uh, capacitance of overhead Transmission line. तो इसीलिए यहाँ का क्योंकि कैपेसिटिव इफेक्ट डोमिनेट कर रहा है, और अगर कैपेसिटिव इफेक्ट डोमिनेट कर रहा है तो ferranti effect यहाँ पे शॉर्ट Transmission line में बहुत ईजिली हो जाए, क्यों? क्योंकि ferranti effect क्या है, direct proportional to C and L, तो सी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है ना, तो बस यहीं पे पिक्चर में आ जाता है, सही है। तो इसीलिए केबल के अंदर शॉर्ट केबल में भी, इसीलिए मैंने ये लाइन लिखी है कि अगर ferranti effect आपको देखने का बड़ी इच्छा है तो ओवरहेड Transmission line अगर तुम्हें उसमें देखना है तो उसके लिए लॉन्ग ओवरहेड Transmission line लेनी पड़ेगी, लेकिन अगर तुम्हें केबल में देखना है तो ये शॉर्ट ट्रांसमिशन केबल में ईजिली विजिबल हो जाएगा ferranti effect, ठीक है। क्लियर हो गया यहाँ पे, आई होप समझ में आया होगा।
नाउ इफेक्ट समझ लो क्या क्या होगा, यानी कि अगर मान लो ferranti effect ये तो हो गया, फीचर्स हो गए, अब मान लो हो ही गया तो क्या होगा, तो सबसे पहला इफेक्ट तो यही देखने को मिलेगा कि रिसीविंग एंड का वोल्टेज शूट अप कर जाएगा, क्योंकि V R greater than V S, voltage swell के नाम से ये जाना जाता है ये फिनोमेना। दूसरा क्या होगा, इंसुलेटर डैमेज हो जाएंगे। अब देखो क्या हुआ, मान के चलते हैं हमने Transmission line बनाई, Transmission line के अंदर इंसुलेटर काम क्या होता है कि ये केबल को होल्ड करके रखते हैं और टावर से सपोर्ट देते हैं, लेकिन मैकेनिकली सपोर्ट देते हैं, इलेक्ट्रिकली सपोर्ट नहीं देते। पर क्या होता है, अगर अब ये जो इंसुलेटर, जो इंसुलेटर की स्ट्रिंग हमने ली है, दीज, दीज स्ट्रिंग्स जो हैं ये इनका क्या है, एक वोल्टेज रेटिंग होती है। These are, these are decided by the voltage level कि कितना वोल्टेज का कंडक्टर इन्हें होल्ड करना है। जैसे मान लो ये कंडक्टर है तो इसका वोल्टेज लेवल कितना है, इसके बेसिस पे इंसुलेटर हमें ज़रूरत पड़ते हैं ना। अगर ये वोल्टेज we, हम तो जनरली अगर Transmission line की बात करते हैं तो मान के चलते हैं 220 वोल्टेज हमारा सेंडिंग एंड वोल्टेज है वी एस, तो हम क्या करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा सेफ साइड के लिए 220 वोल्ट के लिए हम लोग रिसीविंग एंड वोल्टेज वाला, अ, रिसीविंग एंड मान लें कि बहुत ही अच्छा होगा, मतलब बहुत ही सब कुछ बढ़िया रहा तो हमें रिसीविंग एंड पे 220 वोल्ट मिलेगा। ठीक है, समझ में आ रही बात ये। तो इसके लिए हम मान लेंगे कि चलो ठीक है, हम जो इंसुलेटर स्ट्रिंग लगा रहे हैं वो 220 वोल्ट के लिए लगा देंगे। पर अगर ferranti effect हुआ तो रिसीविंग एंड पे वोल्टेज पहुंच जाएगा 240 वोल्ट, और जैसे ही हुआ तो जो तुम्हारा जो Transmission line के जो इंसुलेटर हमने लगाए थे ये पंचर हो जाएंगे, ये पंचर हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि इंसुलेटर जो होता है वो पंचर हो जाता है, खराब हो जाता है, and becomes a conductor in case of if the voltage increases its voltage rating. तो अगर वोल्टेज रेटिंग से ज़्यादा वोल्टेज आ गया तो इंसुलेटर पंचर हो जाएगा, इंसुलेटर पंचर हो गया तो भैया जो कन-, जो इंसुलेटर थे वो कंडक्टर बन जाएंगे और सारा का सारा करंट जो होगा वो ग्राउंड में एंटर कर जाएगा। समझ में आ रहा है? तो insulator damage is the most important part, जिसकी वजह से ferranti effect हम बिल्कुल बर्दाश्त कर ही नहीं सकते किसी भी कीमत पे। तीसरा, लोड डैमेज हो जाएगा। भाई घर में वोल्टेज अगर बढ़ गया 220 वोल्टेज के लिए, 220 से 250 वोल्ट के लिए हमने अपना टीवी भी लगाए हुए हैं, अगर मान लो 260 आ गया तो उड़ जाएगा ना, तो due to high voltage receiving voltage से घर के अंदर के टीवी हुए भी फूक जाएंगे। क्यों? क्योंकि उनके अंदर भी इंसुलेटर यूज़ हुआ है, और इंसुलेटर की एक प्रॉपर्टी होती है कि एक लिमिट ही वो एक मतलब सर्टेन, अ, वोल्टेज के लिए वो डिज़ाइन होता है। So that is the case. Finally fourth point की बात कर लेते हैं, unnecessary tripping of over voltage relay. अब देखो Transmission line के अंदर जब भी हम बात करते हैं तो यहाँ पे रिलेज लगी होती है। रिलेज, ये रिले क्या करती हैं, मॉनिटर करती रहती हैं करंट को, वोल्टेज को, और जो भी रेटेड वैल्यू से ज़्यादा होता है तो रिले ट्रिप हो जाती हैं। अब इसके अंदर क्या होगा, ज़बरदस्ती कोई फॉल्ट वॉल्ट हुआ नहीं, लेकिन केवल ferranti effect के कारण क्या होगा, रिसीविंग एंड का वोल्टेज जो होगा वो एक्सीड कर जाएगा सप्लाई एंड से। अब ये जो रिले लगाई गई है इसकी सर्टेन ये मतलब मान लो अगर तुमने जनरली ये रिलेज लगाई होती है वो सप्लाई एंड के लिए बनी होती है, सेंडिंग एंड वोल्टेज के तक के लिए बनी होती हैं, इससे ज़्यादा वोल्टेज को वो फॉल्ट की तरह ट्रीट करेंगी, तो ऐसे केस में क्या होगा, ये रिले ट्रिप हो जाएगी। तो ज़बरदस्ती का ट्रिपिंग होगी यार, अननेसेसरी, कोई फॉल्ट वॉल्ट हुआ नहीं है लेकिन रिले ट्रिप हो जाएगी। रिले ट्रिप होगी तो लाइट जो होगी वो डिस्टर्ब होगी, लाइट की, अ, कह सकते हो सिस्टम जो होगा वो बार बार डिस्टर्ब होना पड़ेगा। So these are the four सीरियस इफेक्ट जो कि ferranti effect. तो इसमें सबसे ज़्यादा अगर मुझसे कोई पूछेगा सीरियस कौन सा है, तो this one is the most serious issue. क्यों? क्योंकि Transmission line के सारे इंसुलेटर अगर फूक गए भाई, मतलब समझ ही नहीं सकते हो तुम, सिस्टम बैठ जाएगा। सो, इसीलिए ferranti effect जो होता है वो किसी भी किसी भी सिचुएशन में मान ही नहीं होता, मतलब हमें पसंद ही नहीं है, होना ही नहीं चाहिए। तो क्या करें? तो उसके लिए यहाँ पे देखो तीन सॉल्यूशन होते हैं। सबसे पहला सॉल्यूशन है जो पुराने समय में यूज़ होता था, शंट रिएक्टर का इस्तेमाल कर लो। शंट रिएक्टर क्या होता है? शंट रिएक्टर होता है बेसिकली ये रिएक्टर मतलब इंडक्टर। अब हम जानते हैं भाई देखो लाइन के अंदर, अब देखो ferranti effect क्यों हो रहा है? ferranti effect इसलिए हो रहा है क्योंकि क्यू जो है सिस्टम के अंदर जो क्यू है वो एक्सीड कर गया है जितना हमारी डिमांड है, डिमांड से ज़्यादा सप्लाई कर रहे हैं हम, यानी सिस्टम के अंदर रिएक्टिव पावर ज़्यादा मौजूद है जितनी डिमांड है। तो क्या करोगे, डिमांड को बढ़ाना पड़ेगा। अब डिमांड को कैसे बढ़ा सकते हो? तो कंज्यूमर को तो रात में फ़ोन करोगे नहीं कि भाई उठ के यार मोटर वोटर खोल लो। तुम क्या करोगे, तुम ये शंट रिएक्टर लगा दोगे। अब हमें पता है कि रिएक्टर यानी कि इंडक्टर जो होता है इसकी एक खास फीचर होता है कि रिएक्टिव पावर को एब्जॉर्ब करता है, तो इसको हम लगा देंगे। ये क्या करेगा, ये सिस्टम के अंदर जितनी भी एक्सेसिव रिएक्टिव पावर है इसे सोख लेगा। समझ में आ रही बात ये? तो सी से जो रिएक्टिव पावर निकल के लाइन के अंदर जा रही थी वो अब इस रिएक्टर के थ्रू एब्जॉर्ब हो जाएगी और Transmission line जो होगी उसके अंदर रिएक्टिव पावर डिमिनिश हो जाएगी, कम होने लगेगी, ठीक है। तो ये this is the most important thing, but ये पहले यूज़ करते हैं। आज के समय में क्या यूज़ करते हैं? Second point, install FEC devices. These FEC devices are power electronic based converter होते हैं जो कि रिएक्टिव पावर को एब्जॉर्ब करने लगते हैं एक सर्टेन एंगल में फायर करके। इसके ऊपर ऑलरेडी लेक्चर्स अपलोडेड हैं फैक्ट डिवाइसेस, जाके चेक करो, मज़ा आ जाएगा। बहुत कुछ तीन चार पार्ट मैंने कवर किया है, तो फैक्ट्स कंट्रोलर जो है उसको चेक करना, मज़ा आएगा। तीसरा क्या है, अवॉइड नो लोड सिचुएशन। तो कोशिश करी जाती है कि भाई नो लोड सिचुएशन जनरली ना आए, पर again this is out of control, ये कोई यूटिलिटी कंट्रोल नहीं कर सकता, पर फिर भी कोशिश की जाती है। So these are the three methods जो कि हम यूज़ कर सकते हैं, जिसमें से सबसे ज़्यादा फैक्टफुल यही है। पहले ये यूज़ करते थे, अब हम लोग इस पर शिफ्ट हो गए हैं। So that is the whole case. तो I hope ferranti effect समझ में आ गया होगा। नाउ जाते जाते दो लेक्चर मैं सजेस्ट करूंगा आपको, आपको ज़रूर पढ़ने चाहिए। एक है आपका डेप्रिसिएशन चार्जेस, इसके अंदर मैंने बात करी है कि कैसे हम लोग डेप्रिसिएशन चार्जेस कलेक्ट करते हैं, क्या प्रोसेस होता है। One of the most interesting video, इसको ज़रूर देखना। साथ ही साथ अगर आप रोबोटिक्स में बड़ा इंटरेस्ट रखते हो तो सर्वो मोटर जाके देखो, स्पेशल पर्पज मशीन की कैसे क्या काम करती है, सब कुछ इसमें मैंने बताया है। तो आपको लेक्चर पसंद आया तो लाइक कर सकते हैं। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद।